साथिय जोहार, आदिवसी हुंकार में आपका स्वागत है, मैं ग्लैडशन गुंजूंगूं। आज मैं सुप्रिम कोट के द्वारा आरक्षन को लेकर दिये गए फैसले के बारे में आपसे बात करना चाहता हूं। दस फर्वारी को आपने देखा होगा, अकबारों में यह मसला सुर्खी बना रहा। तई जया पर चर्चा भी हुआ, लोगसभा में भी इसको लेकर हंगाना हुआ। तो हमें यह समझना बहुत जिरूरी है कि सुप्रिम कोट के जो फैसला आया है, उसका परिनम क्या होगा। जो कि किसी भी मसले पर जब तक संसत कानून नहीं बनाता है, तब तक सुप्रिम कोट का फैसला को कानून माना जाएगा। यह है शर्थ। इसलिए यदि अगर तेंद सरकार कोई बिल नहीं लाती है, संसत में कानून नहीं बनाती है, तो जो सुप्रिम कोट ने फैसला दिया है, वो लागू होगा। अब इस फैसला में क्या है। सुप्रिम कोट ने कहा कि आरक्षन मौलिक अधिकार नहीं है। कि आरक्षन देना और नहीं देना या सरकारों के गुवित पर निर्भर करता है। तो आप किंदर सरकार या राज सरकारे आदिवाशियों को, दलितों को, ओबिशी को अरक्षन देंगे और नहीं देंगे उस सरकारों पर निर्भर करता है। साथ योग, असलिये इसलिये इसा हो रहा है कि देश में जो मनु वादि और ब्रह्मन वादि जो शाषन कर रहे हैं, सरकार वोई चला रहे हैं, ओट वो चला रहे हैं, पूरा शाषन पंतर ही उनका है, इसका हम स्टेट बोलते हैं, विधाई का, कार्षपाली का, नियारपाली का, मीडिया, सब कुछ उनके हाथ में है, तो वो अपने मुसर चलाते हैं, और आप लोगों को याद होगा, अरक्षन को लेकर विगत कही वर्षों से निरंतर हमला किया जा रहा है, और यह एक तरह से उसी का हिस्सा है, इसको मैं कह जाता हूँ, या मनुवाद और ब्रह्मनवाद की दिशा में एक बड़ा कतम है, एक ठोस कतम है, इसलिए आदिवाशियों को, धलितों को, और ओबीशिक के लोगों को समझना पड़ेगा इस मसले को लेकर, आप इस मसला पर फैसला देने वाले जजों का भी नाम आप देख लीचे, दो जज है, नगेश्वर राव और हमत गुप्ता, ये कौन सा सम्मुदाय सा आते हैं, जब ऐसा फैसला देना था, तब उस में जो है, उस बेंच में, क्यों जो है, ओभी सी दलित और आदिवाशियों सम्मुदाय के जज नहीं थे, तो आप देख लिए जी सुप् मनुदाद और ब्रहमनुदाद को लगू करने के लिए फैसला देंगे, तब ऐसा ही फैसला आएगा, अब इस मसला को थोड़ा हम लेक समझते हैं, कि ये मसला सुप्रिम कोट में आया कैसे है, ये मसला उत्रखन से सुरू हुआ, पांच सितंबर 2012 को उत्रखन सरकार ने निर के, उसमें आदिवासी और दलितों का आरक्चन को किनारे करते हुए न्युक्ति करने के लिए जो है, वो सरकार ने परिपत्र जारी किया, जब ये परिपत्र जारी हुआ, तो स्वावाई है, कि आदिवासी और दलित समुदाए कि लोग इसका विरोध करेंगे, तो कुछ जब याची का दायर हुआ, तो उत्राखन उच्च निया आले ने भारतिय समिधान के अनुछे 15-16-4 को ध्यान में रखते हुए, सरकार के इस मिर्ने को खारिच कर दिया, उसने कहा कि इसा नहीं हो सकता है, आपके आरक्चन देना पड़ेगा, लेकिन सरकार यहां तक नहीं रुकी, जब सरकार को लगा कि उसके निरने को चुनोती दिया गया और उचाला निरब्जास कर दिया, तब उत्राखन सरकार सुप्रिमकॉट चली गई है, और सरकार सुप्रिमकॉट ने तीन बड़े वकील खड़े किये, उनका भी मैं आपको नाम बताता हूँ, मुकुल रोतागी, पियस, नसिमा और रंजित कुमार, इन लोगों ने उत्रकंट सरकार का पक्ष सुप्रीम कोट में रखा, और अन्ता सुप्रीम कोट के दो बेंच वाले खनपीठ ने इस मसला को उत्रकंट कुछी ने आलाय के निरने को खारिश करते हु सिधा बोल दिया कि आरक्षन मौलिक अधिकार नहीं है, यह आरक्षन पर एक तरह से बहुत पड़ा हमला है, अब इसमें यह भी हमें देखना चाहिए, आप लोगों ने देखा होगा कि रहुल गंधी ने कहा कि भाजपा सरकार जो है असल में जलितों को आदिवासियों को आरक्षन देना ही नहीं चाहती है, आरक्षन को खडम करना चाहते हैं, यह सही है, लेकिन यह भी समझना पड़ेगा हमें कि इसमें जह है कि नासिल भाजपा बलकि कॉंग्रेस और भाजपा दोनों की मिली भगत है, जब उत्राखन सरकार ने निर्ने लिया था 5 सितंबर 2012 को उस समय में उत्राखन में किस की सरकार थी? उस समय में उत्राखन में कॉंग्रेस की सरकार थी, इसको क्या कहेंगे? और जब यह मसला पुछी नयाला में चला गया और सरकार की निर्ने को खारिच कर दिया गया, तो इस मसला को चुनोती किस ने दिया? उत्राखन की भाजपा सरकार में और भाजपा सरकार ने तीन बड़े वाकिल जिनका नाम मैंने बताया उनको अरक्षन के विरुद में सुप्रिम कोड में खड़ा किया अब ये देखिए कि केंद्र में भाजपा की सरकार है उत्राखन में भाजपा की सरकार है पहले जो निर्नया लिया उत्राखन कोणिसकी राज सरकार थी तो मैं मिली भगत इसलिए का रहा हूँ कि देखिए ये निर्नाय इसलिए ऐसा लिया गया उत्रकन सरकार से लेके सुप्रीम कोड़ तक क्योंकि वहाँ जो बैठे हुए थे निर्नाय लेने वाले वो सारे के सारे मनुवादी और प्रह्मनवादी लोग हैं ये जो है आदिवाशियों को दलीतों को बड़े बड़े पदों पर देखना नहीं चाहते हैं आज आदिवाशी जो है डाक्टर बन रहे हैं इंजिनियर बन रहे हैं आईएस आईपेस बन रहे हैं मंत्री बन रहे हैं ये इनको जो है कि ये डाइजस्ट नहीं कर पा रहे हैं मनुष्मृती लिखा, चरवन्नों को जह है कि उसने उसकी रचना की, जिसमें आदिवासी दलितों को, ओबीशी को सुद्र कहा गया, तो वो चाहते हैं कि आदिवासी दलित, आज जो है, ओबीशी के लोग सिर्फ ब्रह्मानों का, पथाकति सौन जातियों का, कचला उठाए, उनको जो है कि उनका पायर के निचे रहे, ये कोई पद पर ना जाए, बड़े पद उंपर ना जाए, आप इसी सद्रकता इनको मालूम है, कि अरेक्चन की वजा से ही आज जो है, डलित, आदिवासी और ओबीशी की लोग बड़े बड़े पद उंपर जा रहे हैं, आप सोचिए, आज भी, देश के लगभग हर एक विभाग में आप चले जाए हैं, शत्तर प्रतिशत पदुग पर पथाकतित सोवन लोग ही बैठे हुए हैं, नासित सरकारी पदुग पर, आप मंत्री मंडल में चले जाए हैं, भारत सरकार का मंत्री मंडल उठा के देख लीजिए, राज सरकारों का मंत्री मंडल उठा के देख लीजिए, आप जो है, ज़ आप चले जहे बीजनेस में चले जहे, सारे जगह पे लगबग 70% बड़ी पाद्जिए है. परनों के पास है। लेकिन अभी भी ये डाइजस्ट नहीं कर पा रहे हैं। लगबग 20-30% पर यहाई कि आदिवासी दलीता और अभीशी के पास है बड़े पाद। वह वहाँ पर देखना नहीं चाहते हैं। यही कारण है। यह चाहते हैं कि देश में अरेक्षन खतम हो जा है तो यह कोड का सहारा ले रहे हैं। अब यहां मौलिक प्रसन्या है। क्या अरेक्षन मौLICK गणहद नहीं आप देखें। अरेक्षन जो है कहां से आया। सबीदान सभा का भास उठाकर के देख लिजिए। जब सबीदान सभा में भास चल रही थी तब किसको लेके बहस चल रहे थी, बहस इसलिए अरक्षन पर आया, तो कि ये मनु आधी लोग, आधिवासी उनको दलित को, होबीशी को कहीं भी प्रत्नी भित्वा नहीं देना चाहते थे, इसलिए बहस चला, और अरक्षन आया, तो वो मूल रुक से इसलिए आया, कि आधिवासी और जिख समुदय के लोगों को प्रतिनी धित्वा दिया जाए, कहा प्रतिनी धित्वा दिया जाए, सरकारी नोकरी में, विधान सभाओं में, लोग सभाओं में, और इसलिए अरक्षन को जो है, समिधान का अनुचे 15-4 और 16-4 के तहट लाया गया, और यहां पर किसकी बात की है यहां यही बात किया गया कि जो बंचित तक्का है जिनको जो है कि दबय कुछ यह तक्की है उनको जो है प्रतिनी धित्व दिया जाए और वह इसे दलीत रादिवर से समुझाय है जिनको जो है कि प्रतिनी धित्वा कम है जिनका उनको प्रतिनी जिनका प्रतिनी धित्यों कम है उसको प्रतिनी धित्यों दिये जाए और दूसरा वन्चित तपके हैं उनको जह की प्रतिनी धित्यों देने के लिए सुनिशित किया जाए। अब हश्यस्पत बात गिया है कि समिधान का अनुचेद 15-16 कहां पे रखा गया है। दो निया मूर्ति ये का रहे हैं कि आरक्षन जो है कि मौलिक अधिकार नहीं है। तो फिर वो आरक्षन जो है समिधान का अनुचेद 15-4 और 16-4 मौलिक अधिकार में क्यों रखा गया है वे। देखिए ये सीधे तोर पर ना सिब आदिवासी और दलित और अभीशी पर हमला है बलकि या समिधान पर हमला है साथ्यों। ये निरन्त और समिधान पर हमला कर रहे हैं। अब सवाल यहां पर यह उठता है जब सुप्रिम कोट ने निरने ले लिया तब आरक्षन कैसे बचेगा। अरक्षन बचाने का आप एक ही तरीका है कि सरकार के पास तुकि वो सकती है कि वो संसद में कानून बना सकती है। यदि केंदर सरकार संसद में कानून लाती है जिस तरह से जब ACST एक्ट पर सुप्रिम कोट ने लिया तब पूरे देश में हंगामा हुआ भारत बंद किया गया तब केंदर सरकार मजबूर होकर उसने कानून बनाया। अब उसी तरह से इस मसले पर भी केंदर सरकार को कानून बनाना पड़ेगा, संसद में बिल लोना पड़ेगा और कानून पारित करना पड़ेगा तब ही जो है कि हमारा आरक्षन का अधिकार बच शकता है। नहीं तो सासंतंत्र में जैसे ही ब्रहण वादी आएंगे, मनु वादी आएंगे, अरक्षन को जो है कि वो लागू नहीं करेंगे। अभी भी देखिए कि बहुत सारा अरक्षन का सीट खाली हो जाता है। क्यों हो जाता है। कि ये जान भुषके जो आधिवासी और दलित कंडिडेट पास भी होते हैं तो उसको उनु फिल कर देते हैं, नम्मर कम देते हैं। ऐसे बहुत सारे मसले आये हैं देश में। चुकि ये चाते हैं कि जैसे भी करके आधिवासी दलित और ओबिसी के लोगों को नीचे रखो। सवर्न उनके पायर के नीचे होना चाहिए। तो यह जो कहते हैं, ब्रहमन वादी लोग, मनुवादी लोग कि हम सभी लोग दलित, आदिवासी, ओवी सी, सभी हिंदू हैं लेकिन दूसरे तरफ देखिए, वही सवर्न हिंदू लोग आदिवासी दलित और ओवी सी का झानु चक्ड़ाथ नहीं चुकते हैं, यही दलित और खासकर आदिवसी उनको समझना पड़ेगा, तकि आज भी दलित और आदिवसी लोग सवर्नों की, मनवादियों की, ब्रह्मनवादियों की मांसिक गुलामी का सिकार हो रहे हैं, उनका जो है कि जंडार हो रहे हैं, इसलिए आज जागने का स डागने के गोदेदीयों, तो जpletिक शमया ऐएसे आएगा, भारत का समिधान जो है, उसी को खतम कर दिया जाएगा, और भारत में मनुआत को लगु कर दिया जाएगा, और जिस दिन मनुआत को लगु कर दिया गया साथियों, दलित और आदिवसी और और OCasya को कुछ नहीं मिलने वाला है, आप जो है, स्वार्नों का मैलड होना पड़ेगा, उनका कच्राद होना पड़ेगा, नौकर और दाई बंतर रहना पड़ेगा, इसलिए मेरा निवेतन है, कि जितना ज्यादा इस संधेश को फायल आईए और हर जगा पर इसका प्रतिकार होना चाहिए ताकि केंद्र सरकार मजबूर होकर जो है कि आरक्षन को बचाने के लिए हमारा जो समयधानी का दिया गया उसको बचाने के लिए कानून बनाए यदि कानून नहीं बनाते हैं तो हमारा आधिकार खतम हो जाएगा इसी का extension है समिधन के आनुचे 330, 332 और 335 जिसमें संसत में विधन सभावों में और नोक्री में आदिवसी और बेलितों को अरेक्षन दिया गया है इसलिए साथी आप सभी लोगों को यह समझना पड़ेगा अरेक्षन हमारा मौली का दिकार है जिस पर मनुवादी, ब्रह्मनुवादी, सुप्रीम कोट के दोरा हमला कर रहे हैं सरकार के दोरा भी हमला करेंगे चालो करब से हमला कर सकते हैं इसलिए सरकार को हमें मजबूर करना पड़ेगा अगर आपने मजबूर नहीं किया तो यह सरकार कुछ भी नहीं करेगी क्योंकि यह सरकार मनु अधियों की सरकार है, क्योंकि सरकार सीधा जय की खानून नहीं बना सकती थी आरक्षान के खिलाब, यह फिर आरक्षान को खारीज नहीं कर सकती थी समयदान से, इसलिए इन्होंने सुप्रियों कोट के दोर आई सा करवाया है, इसलिए आज जगने का स पिकार नहीं रहेगा समीगान खारिज कर दिया जाएगा और यह की देश में मनुवाद ब्रह्मनवाद को लागु किया जाएगा आज के लितने ही बहुत बहुत धन्याबाद जोहार